नमस्कार, मैं हूं आपकी अपनी शैल। मेरे चैनल Shail Ravi vlog पे आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज मैं जो वीडियो लेके आई हूं वो है एनजी ट्यूब Ryles tube को कैसे डालते हैं, कैसे इंसर्ट करते हैं, उसका इंट्रोडक्शन क्या है, उसका पर्पज क्या है। तो आज मैं सारा कुछ बताऊंगी, उसके टाइप्स क्या है या उसकी साइज़ क्या है। तो इस वीडियो में मैं सारा कुछ लेके आई हूँ। तो चलते हैं, ज़्यादा देर नहीं करते हैं, हम करते हैं प्रोसीजर, जो कि मैंने बहुत सारा सामान अरेंज किया हुआ है, जो जो मिला है। तो चलते हैं, ज़्यादा बातें नहीं करते हुए हम करते हैं प्रोसीजर स्टार्ट। एनजी ट्यूब के जो आर्टिकल्स हैं वो मैंने यहाँ पे प्रिपेयर करके रखे हैं। तो आपको बता दूं, सबसे पहले एक आपको ज़रूरत है मैकिनटोश की, उसकी जगह आप टॉवल ले सकती हैं। फिर इसके बाद में आपको ग्लव्स चाहिए, ग्लव्स ग्लव्स चाहिए। फिर इसके बाद में आपको ए, एक ये चाहिए, स्टेथोस्कोप चाहिए एंड फिक्स करने के लिए टेप चाहिए। आप आपके पास यदि फिक्सर है तो उससे भी फिक्स कर सकते हैं। अभी मेरे पास पेपर टेप है इसलिए मैंने ये रख दिया। और उसको कॉटन, एक थोड़ी सी कॉटन रख लीजिए, अगर नहीं जाता है दोबारा ट्राई करना पड़ता है तो आप उससे इससे इससे क्लीन कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको एक फिफ्टी सी सी की सिरेंज चाहिए होगी एंड आप टेन सी सी की भी रख सकते हैं, कभी लवाज गवाज के लिए अगर ज़रूरत पड़े। एंड उसके लिए जेली चाहिए, लुब्रिकेंट करने के लिए आपको जेली चाहिए। एंड नेक्स्ट ये ये आपको चाहिए Ryles tube. Ryles tube आप देखिए कि मैंने यहाँ पे सिक्सटीन नंबर लिया है, तो आपको एक सिक्सटीन नंबर की Ryles tube चाहिए। तो अब मैं बताऊंगी कि इसका प्रोसीजर क्या होता है और कैसे प्रोसीजर करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसका इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि जो Ryles tube का इंट्रोडक्शन है। तो देखिए मैंने ये Ryles tube को कर लिया है ओपन, जो कि इस तरीके से, ये देखिए ये इसकी टिप है। इसको आपको ऐसे टच नहीं करना है, ग्लव्स अप्लाई कर लेना है। मैंने आपको जस्ट बताने के लिए बस दिखा दिया है। इसमें ये देखिए ये one two three and four, इसमें होल भी है। मैं इसका भी पर्पस बताऊंगी कि क्यों होते हैं। ये इसकी टिप है, ये इसकी ट्यूबिंग है एंड ये इसका लास्ट पॉइंट है जहाँ से कनेक्ट करते हैं। तो ये अलग अलग कलर कोड की अलग अलग नंबर की आती हैं। ये सिक्सटीन नंबर है जो कि एडल्ट में यूज किया जाता है। मैं आगे आपको सारा कुछ बताऊंगी। तो सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन क्या है, यानी कि ये एक ऐसा प्रोसीजर है जो कि इस ट्यूब को आ, हम नोज में इंसर्ट करते हैं और स्टमक स्टमक तक पहुंचाते हैं, यानी कि नाक के द्वारा हम इसको डालते हैं जो कि हमारे डायरेक्ट पेट में पहुंच जाता है। एंड इसका डालने का पर्पज क्या होता है, एम्स क्या होता है, पर्पज ये होता है कि ट्यूब फीडिंग करवाने के लिए, जैसे पेशेंट खा पी नहीं पा रहा है तो इसको डायरेक्ट स्टमक में डाल के हम फीड करवाते हैं, यानी कि उसको देते हैं लिक्विड में, जैसे दाल का पानी है, दूध है, ये चीज़ है, यानी कि उसको जो मेडिकल टर्म होता है फीड करवाने को बोलते हैं गैस्ट्रिक गवाज। गवाज और लवाज में आपको ये डिफरेंसेस रहता है। कुछ लोग लवाज और गवाज में कंफ्यूज रहते हैं, तो मैं बता दूं कि लवाज जो गवाज जो होता है, जैसे हमने दिया गो यानी कि गया, और लवाज में जो हमने लिया यानी कि जो स्प्रेड किया, उसके अंदर से जो भी मटेरियल को स्प्रेड करते हैं उसको बोलते हैं लवाज, और जो देते हैं उसको बोलते हैं गवाज, यानी जो फीड करवाते हैं वो गवाज होता है, और जो हम स्प्रेड करके निकालते हैं वो होता है लवाज। तो बस ये सक्शन करने के लिए, इरिगेशन करने के लिए इसका पर्पज होता है, और या तो फीड करने के लिए। तो अब आते हैं कि इसका प्रोसीजर क्या होता है। प्रोसीजर ये होता है कि सबसे पहले पेशेंट को मतलब कि हाई फाउलर पोजीशन देते हैं, सर के तरफ पेशेंट को थोड़ा सा उठा देते हैं, यानी कि हेड को उठा देते हैं, उसके सर को फॉरवर्ड कर देते हैं। एंड फिर इसके बाद में हम क्या करते हैं, पेशेंट को जब उठा देंगे इसके बाद में पेशेंट के आ, मतलब कि जो ट्यूब है ये हम क्या करते हैं, मेजर ट्यूब को टिप ऑफ नोज यानी कि नोज से शुरू करते हैं और ईयर लोब तक ले जाते हैं। इसके बाद में जी फाइव प्रोसेस तक, यानी कि कहाँ से, नोज से शुरू करेंगे, ईयर लोब तक ले जाएंगे और जी फाइव प्रोसेस तक नापेंगे। फिर हमको उतनी ही मेजर करके अंदर इंसर्ट करनी होती है। और इसका जैसे हमने दो दो पॉइंट बता दिया कि यानी पेशेंट को फाउलर पोजीशन में रखना है, हेड अप करना है, एंड इसके बाद में nose to ear lobe and and इसके बाद में जी फाइव प्रोसेस। फिर इसके बाद में क्या करते हैं, लुब्रिकेट the tube three से फाइव इंच तक, यानी कि तीन से पाँच इंच तक ये जो जेली लिए हूँ इसको आपको लुब्रिकेंट करना है, यानी कि इसको चिकना करना है। इसके बाद में आपको वाटर सोल्यूबल से आप जेली काम में नहीं लेते, यानी कि कोई भी वाटर सोल्यूबल जेली आप नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि जो मरीज होता है उसको केमिकल निमोनिया होने के चांसेस रहते हैं, इसलिए हम सिर्फ इसको लुब्रिकेंट से ही कर सकते हैं, जेली से ही कर सकते हैं, सॉल्युबल जेली है उससे ही कर सकते हैं। एंड इसके बाद में फिर प्रोसेस क्या आता है कि हम जो पेशेंट के डालते हैं वो कौन सी नॉस्ट्रिल में डालते हैं, यानी जो नोज में दो नॉस्ट्रिल होती हैं तो हम लेफ्ट नॉस्ट्रिल चूज करते हैं डालने के लिए, उसमें हम इसको इंसर्ट करते हैं। एंड इसके बाद में अगर पेशेंट को कोई रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा है, यानी कि हमने जी फाइव प्रोसेस तक इंसर्ट कर दिया ट्यूब, अगर पेशेंट को कफिंग हो रही है या पेशेंट खांस रहा है बहुत तेज, तो हमें तुरंत का तुरंत वापस कर लेनी है, यानी कि इसको जबरदस्ती इंसर्ट नहीं करना है, तुरंत का तुरंत हम उसको खींच लेंगे। और अगर इसके बाद में जैसे ही इंसर्ट कर दिया पेशेंट के, ट्यूब अच्छे से करेक्ट हो गई, तो हमें फिर क्या करना है, लास्ट नंबर में चेक करना है, यानी कि check the placement of tube. Tube को चेक करना है कि ये सही पड़ी है कि नहीं। तो हम कैसे चेक करेंगे, सबसे पहले एक्सरा करवा के देखेंगे कि ये आ, आ, अपनी जगह पे है या नहीं है, कहीं गलत तो नहीं है। दूसरा नंबर हम एस्प्रेट करके देखेंगे। इससे क्या करेंगे, हम स्प्रेड करेंगे, यानी कि यहाँ से इसको पकड़ के इस जगह से खींचेंगे और एक्सप्रेट करके देख लेंगे, अगर कुछ निकल रहा है तो यानी कि वो सही पड़ी है। एंड नेक्स्ट, और फिर इसके बाद में क्या करेंगे, जैसे सपोज that ये मेरे कटोरी है पानी की बाउल, इसमें पानी भर के देखेंगे और फिर इसके इसके ट्यूब को इसी पानी में डुबो देंगे पेशेंट के जो बाहरी साइड है। फिर इसके बाद में हम देखेंगे कि अगर पानी में बुलबुले आ रहे हैं तो फिर ये सही नहीं पड़ी है, यानी कि पेशेंट को सही नहीं पड़ी है, उसको हमें हटा लेनी चाहिए। एंड नेक्स्ट क्या करेंगे, इन्फ्यूज करेंगे हम टेन एम एल एयर, यहाँ से इससे कर सकते हैं या इससे कर सकते हैं। इसके बाद में क्या करेंगे, हम साउंड सुनेंगे, इसको टेन एम एल करेंगे, इसके बाद में यूं पुश करके देखेंगे और स्टेथोस्कोप को लगाएंगे अपने कानों में। इसके बाद में इसको रखेंगे हम स्टमक में और ये हम सुनेंगे कि आवाज़ सही आ रही है या नहीं है। अगर वो साउंड सुनाई दे रहा है तो आ, सही पड़ी है, वरना सही नहीं पड़ी है। तो हमें जो साउंड सुनाई देता है उस साउंड्स का नाम क्या होता है, हुस साउंड्स, उसे बोलते हैं हुस साउंड्स। पेशेंट को अगर निकालनी है तो हम कैसे करेंगे, रिमूव करनी है अगर एनजी ट्यूब, एनजी ट्यूब को रिमूव करेंगे तो पेशेंट को बोलेंगे कि गहरी गहरी सांसें लें और इसके बाद में वो गहरी सांस लेगा, सांस को रोकेगा और हमको तीन से छः सेकंड में तुरंत वापस कर लेनी है एनजी ट्यूब को। तो एक इस जो हम निकालते हैं उसको मेडिकल टर्म बोलते हैं एक्सट्यूबेशन। एक्सट्यूबेशन बोलते हैं ना आप, डॉक्टर बोलते हैं एक्सट्यूबेट कर दीजिएगा एनजी ट्यूब, तो उसको बोलते हैं एक्सट्यूबेशन। मैं इसके साइज बता दे रही हूँ आपको कि जो एनजी ट्यूब के साइज होते हैं वो कितने होते हैं। जो एडल्ट होता है, जो एडल्ट के पड़ती है, एडल्ट वाले नंबर आते हैं वो सोलह से बाईस फ्रेंचेज रहते हैं, यानी sixteen to twenty two French. और चाइल्ड का होता है टेन टू फोर्टीन, यानी दस से चौदह फ्रेंच होते हैं। और इन्फेंट के होते हैं फोर टू टेन, यानी चार से दस French. Types of tube, tube के भी कई सारे टाइप्स होते हैं, आप देख रहे हैं। ये मैंने बताया था कि आप थ्री ये गोल गोल सी गोलियां हैं जो लेड बनी हुई हैं, इनका पर्पज क्या होता है। इनका पर्पज ये होता है कि रेडियो ऑप्टिव बनाती है, जिससे इसोफेगस में जब हम ट्यूब को इंसर्ट करते हैं उससे हमें आसानी होती है। अब ये टू टाइप के होते हैं, एक होता है डबल ल्यूमन और होता है सिंगल ल्यूमन।
और फिर इसके बाद में एन जी ट्यूब एक आती है, एक आती है इंटेस्टाइनल ट्यूब। जो इंटेस्टाइनल ट्यूब होती है वो डिकम्प्रेशन के काम में आती है एंड एक जो होती है वो ड्रेन करने के लिए और इरिगेशन के काम में आती है। तो ये रहा मेरा सारा प्रोसेस एन जी ट्यूब का।
फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? ये भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो था। एक मेरे व्यूवर्स ने बोला कि एन जी ट्यूब का प्रोसेस समझाइए, तो जितना हो सका पेशेंट के ऊपर अप्लाई नहीं किया मैंने, बट मैंने सारा प्रोसीजर बता दिया। I think आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। मैंने one by one step by step Hindi से इंग्लिश से दोनों तरीके समझाने की कोशिश करी है। यदि आपको समझ में आया है तो मेरे कमेंट्स बॉक्स में जाके आप कमेंट्स ज़रूर करिएगा एंड मेरे वीडियो को लाइक एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो नोटिफिकेशन है मेरे वीडियो डालते ही सबसे पहले आपके दिखे मोबाइल पे और आपको थोड़ी सी नॉलेज बढ़े। इसी तरीके से मैं आपका नॉलेज बढ़ाती रहूँगी और अच्छे अच्छे वीडियो लाती रहूँगी। तो फ्रेंड्स चलते हैं, मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।